15 साल से 35 साल की जो ऑडियंस है उनको ये movie. Hello guys, welcome to our channel popcorn Panchayat. मैं मनीष। गाइस आज मैं थिएटर में एक तमिल मूवी देख के आया हूं जिसका नाम है लव टुडे। गाइस ये मूवी रिलीज हुई थी फोर्थ ऑफ नवंबर को तमिल लैंग्वेज में और मैंने फाइनली आज ये मूवी देखी है करीबन दो हफ्ते बाद विद इंग्लिश सबटाइटल्स। सबसे पहले मैं बात करूंगा इसके एक्टर, इसके डायरेक्टर और इसके राइटर की, प्रदीप रंगनाथन। जी हां दोस्तों, यही इस मूवी के मेन लीड एक्टर हैं, डायरेक्टर हैं और राइटर भी हैं। और इस मूवी में जो अदाकारा हैं, जो एक्ट्रेस है, उनका नाम है इवाना। अरे यार वो इतनी खूबसूरत लगी है, नेचुरल इंडियन ब्यूटी, इतनी सुंदर लड़की, उनका स्क्रीन प्रेजेंस इतना अच्छा है, she is so beautiful यार, स्टार्ट टू एंड। ये जो दोनों हीरो हीरोइन है, Pradeep and Ivana, start to end इनकी केमिस्ट्री माइंड ब्लोइंग, इनके romantic scene mind blowing, fun loving, emotions amazing. आप इन दोनों को किसी सीन में अगर रोता हुआ देखोगे ना, आप ये सोचोगे यार ये सच में दोनों रो रहे हैं क्या, एक्टिंग लगेगी नहीं आपको। They are so natural in their performance यार, मजा आ गया। बात करूं इस मूवी के कंटेंट की, एकदम न्यू स्क्रिप्ट, एकदम न्यू आइडिया है इस मूवी का। ये मूवी एक रोम कॉम मूवी है, रोमांटिक कॉमेडी मूवी है, आपको देखने में मजा आएगा। ट्रेलर में जितना बताया है मैं उतना आपको बताता हूं कि एक लड़का लड़की एक दूसरे से प्यार करते हैं। लड़की का पिताजी बोलता है मैं तुम्हारी शादी करवा दूंगा, तुम बस अपने मोबाइल एक दिन के लिए एक्सचेंज कर लो। मतलब जो प्रदीप है उसका मोबाइल आप इवाना को दे दो, जो इवाना है उसका मोबाइल आप प्रदीप को दे दो। ओ भाई साहब, फिर देखो आप उस मूवी का मजा। मैंने ये मूवी फर्स्ट हाफ तो सिर्फ हंसते हंसते और एंजॉय करते करते देखी है। इतनी सिचुएशनल कॉमेडी है और इतने प्यारे प्यारे क्यूट सीन है। सेकंड हाफ में इस मूवी में ट्रेजिक कॉमेडी है, बहुत सारे इमोशंस हैं। और मैं वापस से कहना चाहूंगा जो प्रदीप है उनका काम बहुत अच्छा है। बात करूं इस मूवी के म्यूजिक की, म्यूजिक बहुत अच्छा है। एक मॉल में बहुत ही फन लविंग सॉन्ग है, उसमें कोरियोग्राफी बहुत अच्छी है और एक्सप्रेशंस प्रदीप के माइंड ब्लोइंग है। और लास्ट में क्लाइमैक्स में एक इमोशनल सॉन्ग है यार, वो गाना सुनते ही मैं समझ गया था कि ये गाना तो श्रीराम ने ही गाया है। सिड श्रीराम जिन्होंने गाना गाया था पुष्पा का, तेरी झलक शर्फी श्रीवल्ली, भाई साहब उन्होंने वो गाना गाया है, इतना जोरदार गाना गाया है वो। वो तो बस ऐसा था कि भाई ये गाना चलता रहे और उसके बीच में वो जो कपल है, मेन लीड कपल, उनका रोमांटिक सीन, उनके रोमांटिक इमोशनल डायलॉग्स, क्या इंपैक्ट था उस सीन का यार। वो समंदर पे वो सीन शूट किया है रात को, चांद की रोशनी में वो दोनों कन्वर्सेशन कर रहे हैं। They are very emotional and they are proposing each other, they are saying कि हमको तुमसे कितना प्यार है भाई साहब। और उसके बीच में श्री राम का वो रोमांटिक सॉन्ग, चार चांद लगा दिए थे।
This movie is worth watch. मुझे लगता है 15 साल से 35 साल की जो ऑडियंस है उनको ये मूवी बहुत पसंद आएगी और शायद इसमें एक दो सीन ऐसे हों आप फैमिली के साथ ना जाएं तो ठीक है। Popcorn Panchayat की रेटिंग लव टुडे के लिए रहेगी 3 स्टार्स आउट ऑफ 5। और गाइस हमारे चैनल की एक खास बात है, उस खास बात के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, व्हाट्सएप ग्रुप में हमारे वीडियो शेयर करो। अब मैं बताता हूं वो खास बात क्या है कि हम सब रिलीजन की मूवी देखते हैं, सारी रीजनल मूवी देखते हैं। आप हिंदी बोलो, इंग्लिश बोलो, तमिल बोलो, मलयालम बोलो, कन्नड़ा बोलो, गुजराती मूवी बोलो, और अभी रिसेंटली मैंने उड़ीसा मूवी दमन देखी है। सारा कंटेंट आपको हमारे चैनल पे मिलेगा Popcorn Panchayat पे। आपका प्यार दें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.